हलो फ्रेंस नमस्कार देखिये आज हम इमली की चटनी बना रहा है खट्टी मीटी और यहां पे मैंने इमली लिए तीनसो ग्राम मैंने इमली लिए और जो मार्किट से मंगाई है मैंने इसमें क्या है गुठलीः नहीं है गुठली निकाल लिए चलिए इसको बनाना स्टाट रखते हैं देखिए मैंने यहां पर बरतन लिया इसमें मैं एक गलास पानी डाल देखिए पानी में मैं इमली डाल देखिए इसको गैस पर पकने के लिए रखतेंगे अजय है देखिए मैंने गैस पर रख दिये इसको अच्छे से पका लेते हैं देखिए इस तरह पक रही है और पकाएंगे अच्छे से देखिए अच्छे से इनली हो गई है पक चुकी है चलिए गैस को बंद करके इसको ठंडा कर लेते हैं ठर जब देखिए ठंड़ा ही हो चकी है और इसको मिक्सी में पीस लेते हैं अगर आपको पानी की तो पानी भी डाल सकते हैं चलिए मुझे जरूरत नहीं है तोड़ा बहुत ही गीला है अच्छे से पिस जाएगा अच्छे से पिस चुका है तब इसको एक जार उसमें चलनी में निकाल लेते हैं पल्प को इसके तो इस तरह से एक चलनी लिए और इसको मैं इसमें निकाल लूँगी और इसको चलनी की मदद से वासे गुमाते हुए पल्प को निकाल लेना है थोड़ा वाद अगर पानी की जरुवत पड़े तो थोड़ा वाद पानी भी ले सकते हैं जेखेट मैंने सारा पल्प निकाल लिए कि त्क घाडा पर निकला है तोड़ा मैंने पानी की मदद से निकाला आए से grand a 7 पर das t जब nे के लिए देखिए मैंने घ Lock दिया ऑं इसको पकाले थे इसमें बॉयल आने देते हैं देखिए बॉयल होने लगा है और मैंने यहां पर 300 ग्राम इमली ली थी अब मैं यहां पर 500 ग्राम गुल्ड डाल दीती है जो मैंने तोड़ लिया इच्छी से छोटा-छोटा कर लिया इससे क्या है गुल्ले में आसानी हो जाएगी इमली आए चैके बोल लुटा आपके ज़एगी अच्छे से खलत चुकिए चलिए इसमें असाले कर देते कि मैंने शोप को पीस के पाडर बना लिया है यह चमच सोप डाल रहे है आपके पाडर साख को मिला देते हैं देखिए मैंने चमच जीरा पाडर बनाया हुए है ज़ए ड पाउडर बनाया है तो भी अट कर लोगी और लाल मिर्ची पाउडर एक बड़ा चमपच इससे बड़ा चा कलर भी आता है और चट पटाओ भी बंदा है चलिए इसको थोड़ा सा बॉल कर लेते हैं और देखिए अपनी चटनी पिल्कुल तैयार हो चुकी है बन चुकी है क्य सब्सक्राइब जरूर करें चलिए इसको करते हैं ठंडा ठंडा होके और भी गाड़ी हो जाएगी फिर सब्सक्राइब करते हैं देखिए चटनी बनके रेडी होगी मैंने एक बाउन में निका लिए देखों कितिक गाड़ी अच्छे से बनी है पिल्कुल मार्किट जैसा ह इसका टेस्ट और आप पकोड़ी कचोड़ी समसे किसी भी चीज के साथ खाए बहुत ही अच्छी है और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें इससे क्या है मेरी नई वीडियो आपके पास पहुच दीत रहें थैंक्यू